वाओ देखो एक नई फैमिली हमारे पडोस में रहने आई है दादी ये लोग कितने अच्छे लग रहे हैं इनके पास बहुत सारे खिलोने हैं मैं तो इसके साथ ही खेलूंगी दादी और अगर तुमारे पुराने दोस तुमें खेलने के लिए बुलाएंगे तो क्या करोगे? कोई बात नहीं उन्हें मैं कह दूँगी कि मैं व्यस्त हूँ वो तो वैसे ही बहुत बोरिंग है दादी ओ मैं समझ गए अच्छा क्या तुमें इत कहानी सुनना चाहोगी जीना? हाँ गादी अब मज़ा आएगा ये कहानी सुनेंगे तो सुनो और हाँ ध्यान से सुनना मैं कहानी खतम होने के बाद तुमसे पूछूँगी कि तुमने इस कहानी से क्या सीखा? ओके गादी तो फिर सुनो इस कहानी का नाम है अमीर बिल्ली और करीब कुटा एक बार की बार है एक छोड़ने से बक्री के बच्चे का नाम था मिंकी मिंकी हमेशा मस्त मौला रहने बार को पुटी थी जो हमेशा केलती और मजे करती रहती थी उसका सबसे अच्छा दोस एक कुटा बुनो था जो एक छोड़ने से घर में आपने माली के साथ खुशी-खुशी रहा करता था मिंकी और बुनो दोनों पहुत बड़ अच्छे दोस थी और हमेशा एक दूसरे के साथ खेला करते थे एक दिन एक नया जानवर उस कॉलोनी में रहने आया जिसका नाम था एंजल एक सुन्दर सी पार्सी बिल्ली वह एक अमीर परिवार की पालतू जानवर थी एक दिन हमारी मिंकी उस अमीर परिवार से मिलने गई हे ये किस तरह का जानवर है हे तू कौन हो हे मैं एक बकरी हूँ मेरा नाम मिंकी है बकरी ये बकरी क्या होती है मैंने इसके बारे में आज तक न सुना है और ना पहले देखा है लेकिन तू कितनी सुन्दर और अच्छी हो शुक्रिया तुम ही बहुत अच्छी हो क्या ये तुम्हारा नया घर है ये तो बहुत ही बढ़िया है कितना बढ़ा घर है मुझे रखता है तुम्हारे पास बहुत सारे खिलाने होंगे हाँ हाँ बिल्कुल क्या तुम मेरे खिलोने देखना चाहोगी हाँ हाँ क्यों नहीं क्या तुम मेरे साथ खेलना पसंद करोगी इसमें तो बहुत मज़ा आएगा मुझे भी तो यहाँ नए दोस्तों के जरुवत है क्या तुम मेरे दोस्त पर ना पसंद करोगी मिंकी खुशी खुशी जा रही होती है तभी उसे ब्रूनो मिलता है मिंकी तुम यहाँ पकेली क्या कर रहे हो चलो आओ खेलते हैं हम नहीं ब्रूनो हाज नहीं अभी मुझे थोड़ा काम है बात में मिलते हैं इस तरह मिंकी रोज इंचल के साथ उसके माली के धर जानी रगी एक दिन ब्रूनो ने उसे देख लिया ओ तो यह अपने नए दोस्त के साथ खेलने जाते है और उसे मेरे साथ खेलने में क्या परिशानी है उसी दिन शाथ को मिंकी घर वापस आ रहे तब ही अचानक आस्मान में काले धने बादल जाते हैं ओ यहां तो अल्थेरा चाने है मुझे रगता है तुफान आने वाला है अरे वहाँ एजल के मालिक का घर है वहाँ चलती हूँ एजल प्लीज मुझे अंदर आने दो तुफान बहुत खतरनाक है बात यह है मिंकी मेरे मालिक ने कुछी दिन पहले नया काले मिया है और अगर मैं तुम्हे अंदर आने दोगी तो तुम पूरे काले को अपने गंदे बेरों से खराब कर दोगी और इस पास से मेरे मालिक बहुत दराज हो जाएंगे इसा मत कहूँ एंजल मुझे वापस पत बेजो बारिश बहुत तेज है माफ करना मिंकी पर मैं तुम्हारे कोई मदद नहीं कर सकती मुझे ओमीर है कि तुम मेरे बात समझ कहीं होगी इंजल कितनी बेरहम है इसके खिलोने मेरे किसी काम के नहीं इसमें मेरे कोई मदद नहीं ती क्या दोस्त ऐसे होते हैं? ये कहते हुए मिंकी वहां से निकल पड़ती है तभी रास्ते में उसे उसका दोस्त ब्रूनो मिलता है अरे मिंकी तुम तो बारिश में भीग गई हो चलो मेरे साथ मेरे मालिक के खर चलो वहां जागा तो कुछ नहीं और गर्मा गरम सुप तुमारा इंतिजार कर ला है ओ ब्रूनो तुम कितने अच्छे हो और मैं कितनी स्वार थी तुम मेरे सचे दोस्त हो ब्रूनो तो इस कहानी से तुमने क्या सीखा दी ना? मैं समझ गई दादी, हमें अपने दोस्तों की तुलना उनके पैसों से कभी नहीं करनी चाहिए बल्कि मुसीबत पे मदद करने वाला ही सच्छा दोस्त होता है बिल्कुल सही, अब जाओ और अपने दोस्तों के साथ खीलो ओके दादी, आज आपने बहुत अच्छी कहानी सुनाई आप बहुत अच्छी है दादी